हेलो फ्रेंद्स देखपक पिछले कुछ टुटोरियल के अंदर हम लोग स्ट्रिंग के मैथट्स पढ़ते हुए आ रहे हैं आज हम लोग स्ट्रिंग के कुछ और मैथट्स करेंगे और यह बेसिकली कंवर्जिन के अंदर आ जाती है इस्ट्रिंगे अंदर तौ मैथट्स करेंगे अर एक हम लोग करेंगे यह बों लोग स्ट्रिंग करेंगे करें को ऐए तोटा मैथड थी बुंपर केकरेंगे है तो यहां पर धेखो यहां पर मैंने एक class create कर दिए तेस्ट के नेम से यहां पर मैंने method create कर दिया that is public static void man and a string भी ले लिया that is string as equals to यहां पर कुछ भी string ले लिए for example दीपर की ले लेते हैं मैंने सबसे पहले कर लेते हैं case conversion means two uppercase and two lowercase तो यह दोखो यह तो name से ही पता चल रहा है मैंने यहां पर system.out.println लिखा and मैंने लिखा s.to uppercase मैंने यहां पर लिखा that is s.to uppercase तो यह क्या काम करेगा यहां पर देख रहो s string के अंदर सारे कौन से lowercase characters है तो यह क्या काम करेगा इन सारे characters को अपर case में convert कर देगा तो यहां पर मेरे पास output क्या आ जाएगे that is dwpak मेरे पास इस टाइप से output आ जाएगी okay same अगर यहां पर for example दीपक की जाएपर कुछ इस टाइप से होता तो dwpak तो यह क्या करता डी ओल्रेडी मेरे अपर केस में है तो यह अपर केस ही रहता बाकी सारे characters को यह अपर केस में convert करके display करवा देता clear a point तो तो अपर केस method वह characters को अपर केस में convert कर देता है and अगर मैं use करता हूं for example s.to lowercase case तो इस केस में वह क्या काम करेगा s.to lowercase यह already मेरे lowercase में है तो यह output क्या provide कर देगा that is deepak अगर ट्रिंग में deepak किस टाइप से होता तो यह देखो यह क्या था अपर केस था तो again यह इस d को lowercase में convert कर देता and same ही output यहां पर आती तो two upper case वह सारे characters को uppercase में convert करता है and two lowercase वह हर एक character को lowercase में convert कर देता है तो यह तो हो गए two uppercase and two lowercase methods अब हम लोग करते type conversion method तो सबसे पहला है that is value of value of method है वह किसी भी दूसरे data type को string में convert करता है कैसे यह चीज़ देखो जैसे मेरे पास यहां पर कोई भी एक string है for example int a equals to 10 okay मैं यह चाहता हूं कि यह यह वाली value convert किसमे होजे string में convert होजे तो मैं क्या करूंगा यहां पर string s1 equals to मैं यहां पर कौनसा method use कर दूंगा that is string dot value of मैंने यहां पर value of वाले method का यूज कर दिया और इसके अंदर मैंने क्या पास करवा दिया है यह यहां पर मैंने पास करवा दिया तो यह integer value को as an argument ले रहे and यह किसमें convert कर रहे है इस integer को किसमें convert कर देगा string में convert कर देगा and s1 के अंदर store करवा देगा तो यह चीज़ यहां रखना value of जो वो static method है जो मैं string class के through directly call करवा हूँ okay then value of वो कोई भी data type यहां पर ले सकता है जैसे integer हो गया then character हो गया object हो गया तो यह किसी भी दूसरे data type को as an argument लेता है और वो उसको convert किसमें करवा देता है string में convert करवा देता है clear point then एक method और है that is to care array अगर मैंने यह वाले string को character array में convert करना है for example यहां पर मैंने care array create कर दिया care c यह मैंने character array create कर दिया तो मैं इस वाले string को as.to care array मैं क्या कर सकता हूं यहां पर इस type से string को character array में convert कर सकता हूं और मैं उसको character array में store करवा सकता हूं तो to care array वो string को character array में convert करवा देता है और फिर मैं उसको c के अंदर store करवा दूँगा और उसके बाद अब आपके उपर depend करता है आप किस type से इसको process करना चाहते हूं तो यह simple type conversion वाले methods आगे है to care array यह string को convert करता है character array में हमारे type conversion methods की category में तो यह चारो methods एक बार मैं आपको practically भी करके दिखा देता हूं तो यहाँ पर देखो यहाँ पर मैंने netbeans open कर दिया और मैं यहाँ पर एक new project create कर देता हूं यहाँ पर देखो यहाँ पर अगर मैं करता हूं that is name.to uppercase तो यह देख रहो यह value किस में return कर रहा है string में तो मैं एक काम करता हूं यहाँ पर print करवा देता हूं directly that is name.to uppercase तो यहाँ पर देखो जब मैं program को run करूंगा तो यह देखो यह output क्या provide कर रहा है दीपक button uppercase जितने भी characters थे यहाँ पर वो सारे के सारे किस में convert हो चुके है अपर केस में convert हो चुके है अगर मेरे पास कोई एक character already अपर केस में है यह उसको अपर केस में ही रहने देगा बाकियों को यह अपर केस में convert कर देगा अगर मेरे पास कोई अपर केस में character है तो to lowercase केस क्या काम करेगा वो उसको lower case में convert कर देगा for example मैंने यहाँ पर लिख दिया name.to lower case तो यह देखो अपकी बार यह small में ही output provide कर देगा इसने d को lower case में convert कर दिया clear a point अगर यह पूरा का पूरा ही upper case में है for example कुछ इस type से है तो यह सारे के सारे characters को यह lower case में convert कर देगा clear a point then कुछ methods हम लोग use कर लेते हैं that is type casting methods type casting methods में that is value of and to care array तो for example मैं काम करता हूँ यहाँ पर एक integer value ले लेता हूँ that is int a equals to 10 अब यहाँ पर अगर मुझे a को a किस type का है integer type का अगर मुझे इसको string में convert करना है तो मैं यहाँ पर क्या काम करूँगा कौन सा method यूज करूँगा that is string dot value of तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ मैं simply लिख देता हूँ that is string as equals to मैंने यहाँ पर कर दिया that is string dot value of तो यह देखो value of एक तो यह चीज़ धिया रखना value of जो है वो static method है इसी वज़े से हम लोग directly इसको string class के through ही call करवा रहे हैं and then value of के अंदर हम लोग object पास कर सकते हैं boolean पास कर सकते हैं character पास कर सकते हैं तो यह देखो यह सारे की सारी चीज़े हम लोग इसके अंदर पास करवा सकते हैं तो मैंने अगर यहाँ पर किया int i और यहाँ पर एक चीज़ और notice करो यह देखो यह value यह किसमे return कर रहा है value that is in string तो अगर मैं यहाँ पर करता हूँ that is string.value of a तो यह क्या काम करेगा a की value को वो string में type cast कर देगा clear a चीज़ यहाँ पर आप लोग इस type से देख सकते हो for example b equals to 20 यहाँ पर मैंने लिखा a plus b तो यह क्या output provide कर देगा यह 30 output provide कर देगा but अगर मैं इसको यहाँ पर इस type से convert करता हूँ for example मैंने कर दिया string s1 और यहाँ पर मैंने कर दिया string s2 equals to string.value of यहाँ पर मैंने कर दिया b और अब की बार हम लोग एक काम करते है s1 plus s2 को print करवाते हैं तो यह देखो यह यहाँ पर output देखना यह देखो यह जो output provide करेगा that is system.out.println a plus b यह provide कर रहा है that is 30 and अगर मैं इन दोनों values को इन दोनों integer को string में typecast कर देता हूँ और फिर जागर मैं उनको add कर वाता हूँ that is 10 20 and इस case में मेरे पास output क्या रही है that is 30 तो यह चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है अगर कहीं पर भी आप लोगों को कोई भी data type string में convert करना है हम लोग कौन सा method यूज़ करते हैं value of and then last method हम लोग यूज़ कर सकते हैं that is care array तो care array का simple method है for example यहां पर अगर मैं करता है that is care c equals to मैं यहां पर simply कर सकता हूँ that is name dot do care array तो यह देखो to care array यह यह यहां पर आप लोगों चेक कर सकते हो यह देखो to care array जो है वो output किसकी form में return कर रहा है किसकी form में value return कर रहा है care array की form में तो ये देखो मैंने आगी क्या कर दिया है care array c provide कर दिया and then name.to care array इस type से लिख दिया अब आप यहाँ पर c को directly print करवा सकते हो ये array c array character array को print करवाईगा ये देखो मैं यहाँ पर run करके दिखा देता हूँ आपको ये देखो ये character array यहाँ पर print करवा रहा है that is the bug conversion method okay तो case conversion methods के अंदर basically दो method आगे है that is two uppercase and two lowercase and type conversions के अंदर two methods आगे है that is string dot value of जिसमें value of जो है वो static method है and second method आजाएगा that is two care array two care array जो है वो string class का method है तो हम लोग string class के object के through इसको call करेंगे because ये static method नहीं है okay तो ये चार methods आप लोगों को ध्यान रखने है okay so I hope आप लोगों को string से related ये methods भी पता चलगे होंगे that is two uppercase two lowercase and value of and two care array okay तो ये थे हमारे case conversion method और ये थे हमारे type conversion method जो आप लोगों को ध्यान रखना है okay अगर आप लोगों को इन method से related को कोई भी doubt है तो आप लोग comments के अंदर पूछ सकते हो okay thank you अजय कोई भी तो आप बार आप लोगों कोई अाप लोगों कोई और रखना है